Back to the channel. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रिंस, और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले अपने लेक्चर नंबर ट्वेल्थ को Artificial Intelligence में, जिसमें हम लोग थर्ड चैप्टर कवर कर रहे हैं। यूनिट सेकेंड ही अभी हमारा चल रहा है। I know कुछ यूनिवर्सिटीज़ में हमारा एंड सेम एग्ज़ाम हो चुका है, बट आपको ये पढ़ना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि जो हम लोग एंड सेम में पढ़ने वाले हैं, नेक्स्ट चैप्टर्स में या नेक्स्ट यूनिट में जो भी हम पढ़ने वाले हैं, गेम्स के बारे में हो सकता है, उसमें बेसिक नॉलेज जो है ह्यूरिस्टिक सर्च का, इन्फॉर्म्ड क्या होता है, अनइन्फॉर्म्ड क्या होता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। बट मैं ट्राई कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए और हम लोग एंड सेम के लिए यूनिट नंबर थ्री बहुत जल्द स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप सबके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, राइट। आज हमें पढ़ना है बेस्ट फर्स्ट सर्च के बारे में। हमने इन्फॉर्म्ड सर्च स्ट्रैटेजी स्टार्ट किया था, जहाँ पे हमने ये देखा था कि इन्फॉर्म्ड सर्च स्ट्रैटेजी एक ऐसी type of searching, state space searching strategy होती है जहाँ पे हमारे पास पहले से उस डोमेन का नॉलेज होता है, मतलब वी हैव समथिंग, राइट। जैसे हमने इनफॉर्म्ड में पढ़ा था, वहाँ पे हमारे पास कोई नॉलेज नहीं था, मतलब हमें ये नहीं पता था कि हम नेक्स्ट नोड किसको एक्सप्लोर करने वाले हैं। आप सबने ध्यान दिया होगा, जैसे बी एफ एस था, डी एफ एस था, वहाँ पे हमें पहले से पता नहीं था कि हम नेक्स्ट नोड कौन सा जाएंगे, क्योंकि हमारे पास उसकी नॉलेज नहीं थी, राइट। हमारे पास इन्फॉर्म्ड सर्च स्ट्रेटजी में हमें पहले से उस डोमेन के बारे में पता होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको ए टू बी पे ट्रैवल करना है, फॉर एग्जाम्पल मुझे ए टू बी पे जाना है या ए टू सी पे जाना है, या फिर अगर दोनों में से किसी एक लोकेशन पे जाना है, जो लोकेशन सबसे पास है मेरे, या तो बी या तो सी, तो इसमें मुझे पहले से पता हो कि ए टू बी की दूरी, दूरी सपोज करो five kilometres and A to C की दूरी है फोर किलोमीटर्स, ठीक है। और मुझे दोनों ही जगह पे वो सेम चीज़ें मिलने वाली है, बी लोकेशन पे भी मुझे वो चीज़ मिल जाएगी, सी पे भी मिल जाएगी, तो मैं ऑफकोर्स सी पे जाऊँगा, क्योंकि मेरे पास इसकी डोमेन की नॉलेज है, डिस्टेंस मुझे पहले से पता है ए टू बी का और ए टू सी का। तो इन्फॉर्म्ड सर्च स्ट्रेटजी मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया, एक ऐसी टेक्निक होती है जहाँ पे हमें उस डोमेन के बारे में नॉलेज होता है। अब वो नॉलेज बहुत अलग-अलग टाइप की हो सकती है, इसकी कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं कि क्या नॉलेज होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मैप की बात करें तो आपके पास हो सकता है कि कॉस्ट ऑफ एस्टिमेटेड कॉस्ट हो, उस नोड से ए टू बी नोड पे पहुंचने का आपके पास एस्टिमेटेड कॉस्ट हो, एक्चुअल कॉस्ट हो सकता है आपके पास, या डिस्टेंस ट्रैवल्ड हो सकता है कि आपको एक नोड से दूसरे नोड पे पहुंचने के लिए कितना डिस्टेंस लगेगा। तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं जो हमें कंसिडर करने पड़ते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको पहले थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, और ये जो प्रॉपर नोट्स मैंने बनाया जो कि आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या फिर अगर आप गेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जॉब की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी ये नोट्स आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि इसमें जो कॉन्सेप्ट्स हमने डाले हैं वो टू द पॉइंट कॉन्सेप्ट आप आसानी से इसे समझ सकते हैं, राइट। इस वीडियो में मैं आपको लास्ट में एक एग्जाम्पल भी बता रहा हूँ जो आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में आता है कई बार कि explain best first search with the help of an example, तो वहाँ पे आपको ये एग्जाम्पल जो है काम आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, सिंपल एग्जाम्पल मैं आपको बताने वाला हूँ।
राइट। तो बेस्ट फर्स्ट सर्च क्या होता है? सबसे पहले best first search is a search algorithm used in artificial intelligence that select the node, next node to be expanded based on an evaluation function estimate the cost of reaching the goal from that node. For example, ये एक ऐसा स्ट्रैटेजी है, एक ऐसी स्ट्रैटेजी सर्च की जो कि नोड को डिसाइड करती है based on the evaluation function. अब ये इवैल्यूएशन फंक्शन क्या होता है? इवैल्यूएशन फंक्शन का मतलब हुआ कोई भी ऐसी स्पेसिफिक वैल्यू हो सकती है, फॉर एग्जांपल कॉस्ट हो सकता है वो, या डिस्टेंस हो सकता है कि एक नोड से दूसरे नोड पे जाने के लिए हमें कितना कॉस्ट लगने वाला है। सपोज करो ए टू बी पे हमें जाना है तो हमें कितना कॉस्ट लगेगा, या फिर कितना डिस्टेंस ट्रैवल है। जैसे मैंने बताया कि ए टू बी है, ए टू सी है और ए टू डी है, ठीक है, और यहाँ लास्ट में जी है। बी से जी पे जा सकते हैं और डी से भी जी पे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा डायग्राम आपके सामने दिख रहा है, यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट नोड हैं, A to B, A to D, A to C, और लास्ट में हमारा गोल स्टेट जो है वो जी है, ठीक है। तो यहाँ पे हम नोड्स को कैसे डिसाइड करें? हम ये डिसाइड करें ए टू बी से जी पे जाना है, या ए सी डी जी पे जाना है, या फिर ए से डी फिर जी पे जाना है। ये हम कैसे डिसाइड करेंगे? ये डिसाइड किया जाता है इवालुएशन फंक्शन पे। मतलब हमारे पास एक वैल्यू होती है हर एक नोड की। फॉर एग्जाम्पल अगर डिस्टेंस है तो ए से बी की डिस्टेंस दी रहेगी, बी से जी की डिस्टेंस दी रहेगी, ए से सी की डिस्टेंस दी रहेगी, ए से सी से डी की डिस्टेंस और डी से जी की डिस्टेंस। इस तरीके से हम यहाँ पे डिसाइड कर रहे होते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल भी बताने वाला हूँ। In the best first search the evaluation function determines the best node to expanded next. मतलब आपका जो इवैल्यूएशन फंक्शन है वही डिसाइड करता है कि कौन सा ऐसा नोड है जो बेस्ट होगा हमारे नेक्स्ट एक्सपेंशन के लिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक्सपेंशन का मतलब क्या होगा कि अगर आप ए से बी पे जा रहे हैं तो उसके बाद, या फिर आप ए नोड पे हैं, सपोज करो हम अभी ए नोड पे हैं, हम लोग हम लोग अभी इस नोड पे खड़े हैं, ठीक है। अब हमें ये डिसाइड करना है कि हमें बी पे जाना है, सी पे जाना है या डी पे जाना है। फॉर एग्जांपल हमें ये डिसाइड करना है। अब ये हम कैसे डिसाइड करेंगे? ये होता है इवैल्यूएशन फैक्टर पे कि हमारा जो हमारा जो इवैल्यूएशन फंक्शन होता है वो इस चीज़ को डिसाइड करता है कि हमें दूसरा कौन सा नोड सेलेक्ट करना है। Okay, the evaluation function may be based on factors such as the estimated distance to the goal, the cost of the path from the start node to the current node, or a combination of both. जैसा मैंने आपको बताया कि एस्टिमेटेड डिस्टेंस भी हो सकता है, एस्टिमेटेड कॉस्ट भी हो सकता है, ठीक है। Best first search can be implemented using a priority queue to maintain a list of node that have been generated but not yet expanded. अब यहाँ पे दो नोड की बात करते हैं, बहुत लोग उसको प्रायोरिटी क्यू भी बोलते हैं, बट मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊंगा ओपन लिस्ट और क्लोज लिस्ट, ठीक है। हम बात करेंगे ओपन लिस्ट की, इसके एल्गोरिदम में भी आपको ये देखने को मिलता है क्लोज लिस्ट।
सिंपल लैंग्वेज में बात करते हैं, ओपन लिस्ट का मतलब है यहाँ पे जो भी नोड को हम एक्सप्लोर कर रहे हैं वो सारे नोड यहाँ पे रहेंगे, बट उसको हमने एक्सपैंड नहीं किया, मतलब हम वहाँ तक पहुँचे नहीं हैं अभी तक। और क्लोज लिस्ट का मतलब है कि जिस नोड को हमने एक्सपैंड कर लिया, मतलब हमने डिसाइड कर लिया कि ए से बी की तरफ जाना, तो बी जो है वो आपका क्लोज लिस्ट में आ जाएगा। हाँ, आपने ए से बी की दूरी जो है वो डिसाइड कर ली कि मेरे को ए नोड के बाद बी नोड पे जाना, तो वो क्लोज लिस्ट में आ जाएगा। ठीक है, मैं आपको एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल बताने वाला हूँ जिससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। One of the advantages of best first search is that it can be used with any admissible heuristic function, which means that the estimated cost of reaching the goal from any node must never be greater than the actual cost. यहाँ पे हम लोग बहुत सारी चीज़ें करते हैं, बट बेस्ट फर्स्ट सर्च के बारे में मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि बेस्ट फर्स्ट सर्च हमेशा ही आपको ऑप्टिमल सोल्यूशन नहीं देता। कई बार बेस्ट फर्स्ट सर्च जो होता है वो आपको ऑप्टिमल सोल्यूशन नहीं देता है, मतलब जो हमारा एस्टिमेटेड कॉस्ट हो जाता है वो एक्चुअल कॉस्ट से ज़्यादा हो जाता है, तो उस वजह से हम इसको इनकम्प्लीट सर्च भी बोलते हैं, राइट। इसकी एल्गोरिदम की बात करें, सबसे पहले आपको क्या करना है, इनिशियलाइज करना है the open list with the initial state, जो आपका इनिशियल स्टेट है। Then initialize the close list as an empty set. Close list में कुछ नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको कुछ ऐसा बनाना होगा, ये हमारा हो गया ओपन लिस्ट और ये हमारा हो गया क्लोज लिस्ट। ठीक है, अब इसमें क्या बोल रहे हैं, initialize with the initial states. For example अगर मेरे पास एक फंक्शन है ए है, तो मैं क्या करूंगा, मैं ओपन लिस्ट में ए को डाल दूंगा, मैंने ए को डाल दिया और क्लोज लिस्ट मेरा एम्प्टी, क्योंकि हम लोग अभी किसी दूसरे नोड को हमने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया। ठीक है, फिर हम लोग while the open list is not empty, जब तक हमारा ओपन लिस्ट एम्प्टी नहीं है, देखो यहाँ पे हमारा ओपन लिस्ट एम्प्टी है क्या, नहीं, हमारे ओपन लिस्ट में ए है। Select the node with the lowest estimated cost from the open list. अब हम क्या करेंगे यहाँ पे कि हम यहाँ से देखेंगे कि कौन सा नोड है जिसकी वैल्यू कम है, मतलब लिटिल वैल्यू है, लिस्ट वैल्यू है, ए से बी या ए से डी, और हम उसको इस ओपन लिस्ट में डालेंगे और उसमें से किसी एक नोड को हम क्लोज लिस्ट में यहाँ पे डाल रहे होंगे कि जो नोड हमें एक्सप्लोर करना है आगे जाके। If the selected node is the goal node, return the path to the goal. अगर वो सिलेक्टेड नोड गोल हो जाता है तो आप वहाँ पर रुक सकते हैं, रिटर्न हो सकते हैं। Generate all the successor of the selected node. For each successor compute the heuristic value and the total estimated cost. अगर आपको कैलकुलेट करने के लिए आता है तो आप करेंगे। If the successor is already in the close list, ignore it. अगर वो सक्सेसर ऑलरेडी क्लोज लिस्ट में है पहले से तो आप उसको इग्नोर करेंगे, अगर वो नहीं है तो आप उसको ओपन करेंगे, और अगर सक्सेसर ऑलरेडी ओपन लिस्ट में है तो आप उसको सिंपली अपडेट कर देंगे। ठीक है, ये एल्गोरिदम के कुछ स्टेप्स होते हैं। I know, I very well know कि कई बार आपको स्टेप्स जो हैं एल्गोरिदम के समझ में नहीं आते, राइट, क्योंकि थो-, थोड़ा थ्योरेटिकल हो जाता है कि आपको ओपन लिस्ट क्या है, क्लोज लिस्ट क्या है। तो इसके लिए हम लोग सिंपल सा एग्जाम्पल देखते हैं जिससे कि आपको अच्छी तरीके से आपके, अ, जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक पाथ बनाता हूँ सिंपल सा, एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज करो मेरे पास एक रूट नोड एस है, ठीक है, मैंने यहाँ पे दो स्ट्रक्चर बनाया ए बी, ठीक है, देन मैंने ए से बनाया सी और डी। ओके, मैं एक सिंपल सा, बहुत सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूँ, आई थिंक आपको समझ में आ जाएगा। इस एग्जांपल से आपको सारी चीज़ें आपकी अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। मैंने बनाया ई, यहाँ पे हमारा नोड एफ है, देन ई से एच की तरफ जाएंगे और एफ से हम लोग आएंगे आई जी, ठीक है। ये हमारा एक ग्राफ है, ठीक है। अब हमारा इसमें गोल स्टेट कौन सा, सबसे पहले तो हमारा जो यहाँ पे गोल स्टेट है वो है जी, ठीक है। क्या है हमारा ये गोल स्टेट है, ये हमारा गोल है, मतलब हमारा रूट नोड क्या हो गया, हमारा रूट नोड हो गया एस, हमारा रूट नोड हो गया एस और हमारा गोल स्टेट जो है वो जी है, राइट। अब हमें एस से लेकर जी तक पहुंचना है। अब हमारा रास्ता क्या होगा, राइट, हम किस तरीके से अपना डिस्टेंस ट्रैवल करेंगे, नोड्स को एक्सप्लोर करेंगे ताकि हमें एक सोल्यूशन मिल जाए। हम ये नहीं जानते कि ऑप्टिमल सोल्यूशन है या नहीं, बट हमारे पास एक सोल्यूशन होगा। इसके लिए आपका एल्गोरिदम क्या कहता है, सबसे पहले आपको क्या करना है, ओपन लिस्ट और क्लोज लिस्ट बनाना है। बट उससे पहले हम लोग इसकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू जान लेते हैं जो आपको क्वेश्चन में दिया रहता है। अब क्योंकि एक बेस्ट फर्स्ट, सबसे पहले आप डेफिनेशन देखो बेस्ट फर्स्ट सर्च का, कि best first search the evaluation function determine the best node. Basically यहाँ पे क्या होता है, select the node to be expanded based on an evaluation function. मतलब आपके पास एक स्पेसिफिक वैल्यू होती है जिसके बेसिस पे आप फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पे हर एक नोड की अपनी एक वैल्यू है, ह्यूरिस्टिक वैल्यू जिसको हम लोग बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एस की वैल्यू है सपोज करो थर्टीन, ए की वैल्यू हम लोग ले लेते हैं ट्वेल्व, बी की वैल्यू ले लेते हैं हम लोग फोर्टीन, सी की वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। ये डिफरेंट डिफरेंट, सॉरी, बी की वैल्यू, एक सेकेंड में आपको, एक्चुअली पेन में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है पेन से लिखने पे, ठीक है। बी की वैल्यू हम लोग ले लेते हैं फोर, ठीक है। सी की वैल्यू लेते हैं हम लोग सेवन। ये वैल्यू दी रहती है, स्पेसिफिक वैल्यू, फिक्स वैल्यू है, मतलब ये क्वेश्चन में पहले से दिया रहेगा, ठीक है। डी की वैल्यू थ्री ले लेते हैं, ई की वैल्यू हम लोग ले लेते हैं एट, एफ की वैल्यू हम लोग ले लेंगे टू, एच की वैल्यू फोर, आई की वैल्यू नाइन, जी की वैल्यू ज़ीरो, क्योंकि जी हमारा गोल स्टेट है, ठीक है। ये सारी ह्यूरिस्टिक वैल्यूज़ हैं, राइट। ये सब क्या है, ह्यूरिस्टिक वैल्यूज़ हैं हमारे, राइट, जो हमें इस हर एक नोड के लिए पहले से दिया रहेगा क्वेश्चन में। आपकी ह्यूरिस्टिक वैल्यू बोलो या फिर फंक्शन बोलो, आप दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं। इसी के बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे, अपने पाथ को डिसाइड करेंगे। एल्गोरिदम आपका क्या कहता है, एल्गोरिदम ये कहता है कि सबसे पहले आपको ओपन लिस्ट बनाना और एक क्लोज लिस्ट बनाना, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक ओपन लिस्ट लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने एक लिया ओपन लिस्ट, एक लिया हमने क्लोज लिस्ट, ठीक है। अब सबसे पहला स्टेप क्या था एल्गोरिथम का कि आपको ओपन लिस्ट को इनिशियलाइज करना है आपके रूट मेंबर से। तो हम सबसे पहले हमारा रूट मेंबर कौन सा है, एस है, तो हमने एक एस डाल दिया यहाँ पे सबसे पहले। ओके, क्लोज लिस्ट आपका अभी एम्प्टी होने वाला है क्योंकि हम अभी एक्सप्लोर करना स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। अब एस के सक्सेसर्स को देखो कि एस के चाइल्ड नोड कौन कौन से, ए है आपका, ए है और बी है, राइट। अब इन दोनों में से हम दोनों ही नोड को ओपन लिस्ट में लिखेंगे। ओपन लिस्ट में आप किसको लिखते हैं, आप जो जो जिस भी नोड को आपको एक्सप्लोर करना है, ठीक है। तो हमने लिखा एस, एस, ए और बी, ठीक है। और क्लोज लिस्ट में एस को ऐड कर दिया। एस को क्लोज लिस्ट में क्यों ऐड किया, क्योंकि एस तो आप एनी वे एक्सप्लोर कर, एस तो आपका रास्ते का पाथ होने वाला है ना, मतलब जो आपका, आपका जो पाथ होगा, आप गोल स्टेट पे जब पहुंचेंगे तो एस तो आप कंपलसरी एस से क्रॉस होने वाले, क्योंकि आपका एस जो है वो रूट नोड है। तो हमने एस को क्लोज लिस्ट में डाले। क्लोज लिस्ट का मतलब ये होता है कि ये आपका फिक्स पाथ है कि आप इस रास्ते से तो जाएंगे ही जाएंगे, तो एस हमारा आने वाला है, ठीक है। अब हमारे पास प्रॉब्लम ये है कि हम ए और बी से कौन सा डिसाइड करें कि हम ए, एस से ए की तरफ जाएंगे, एस से बी की तरफ जाएंगे, राइट। उसके लिए हमें सिंपली क्या करना है, हमें इस ह्यूरिस्टिक वैल्यू को देखनी है। ए की वैल्यू कितनी दी हुई है यहाँ पे बताओ, ए की वैल्यू दी हुई है ट्वेल्व, बी की वैल्यू है फोर, ठीक है। तो वैल्यू कम किसकी है, ऑफकोर्स बी की है। तो आप क्या करेंगे, आप क्लोज लिस्ट में किसको डाल देंगे, आप बी को डाल देंगे। एस आपका यहाँ पे है नहीं, यहाँ पे क्या बचा, ए बचा, और यहाँ पे आ जाएगा एस एंड बी, ठीक है। मतलब हमारा ये जो रास्ता, ये वाला पाथ है, ये फिक्स हो गया कि हम एस से बी की तरफ जा रहे हैं, राइट। अब आपका ओपन लिस्ट में क्या है, बस आपके ओपन लिस्ट में ए बचा और कुछ नहीं बचा, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, बी के सक्सेसर को लिखेंगे ओपन लिस्ट में। ए पहले से है, ए को रहने दो ऐसे ही, ठीक है। बी का सक्सेसर कौन सा है, देखो बी में है ई और एफ, दो सक्सेसर हमारे पास बी के, तो हम क्या करेंगे, ओपन लिस्ट में ई और एफ को लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका क्लोज लिस्ट में क्या है, एस है और बी है। अब हम ये चेक करेंगे वापस से अपने ओपन लिस्ट में कि बी का जो सक्सेसर ई और एफ है उसमें से लीस्ट वैल्यू किसकी है। तो आप यहाँ पे ह्यूरिस्टिक वैल्यू देखो, ई की वैल्यू है एट, एफ की वैल्यू है टू। तो हम क्लोज लिस्ट में किसको लाएंगे, मतलब हम बी से ई की तरफ जाएंगे, एफ की तरफ जाएंगे, ऑफकोर्स एफ की तरफ जाएंगे। तो हम क्लोज लिस्ट में लिख देंगे एस, बी और एफ को ऐड कर देंगे। क्लोज लिस्ट का मतलब हुआ कि आपका रास्ता फिक्स हो रहा है कि आप एस से बी की तरफ जाएंगे और उसके बाद एफ की तरफ जाएंगे। तो हम एस से बी की तरफ गए, देन बी से हम एफ की तरफ गए, ठीक है। और ओपन लिस्ट में आपका क्या बचा, ए बचा, ई बचा, ओके, अब हम आते हैं एफ पे। एफ पे हम पहुंच चुके हैं, यहाँ पे हम पहुंच चुके हैं। अब हम यहाँ पे देखेंगे सक्सेसर नोड आई और जी। तो आप आई और जी को क्या करोगे, आप आई और जी को यहाँ पे इसके साथ ऐड कर देंगे, ए ई आई और जी। ओपन लिस्ट में हमने ऐड कर दिया। अब हम ये देखेंगे कि आई और जी में से वैल्यू कम किसकी है, तो आई की वैल्यू 9 है, जी की वैल्यू 0, क्योंकि जी हमारा गोल स्टेट है, राइट। तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम जी को ऐड कर देंगे यहाँ पे क्लोज लिस्ट में, एस बी एफ है, यहाँ पे हम जी को हटा देंगे यहाँ से, A E I S B F G, और यही आपका बन जाएगा। आप क्लोज लिस्ट में हम पहुंच चुके हैं। एल्गोरिथम क्या कहता है कि अगर आप क्लोज लिस्ट पे आ चुके हैं तो आप रिटर्न हो जाए। तो ये हमारा फाइनल पाथ हो गया, इसी को हम क्या बोलते हैं, फाइनल पाथ, राइट। क्या हमारा पाथ होगा, ए से एस से बी, बी से एफ एंड एफ से जी की तरफ हम जाएंगे, और ये आपका फाइनल पाथ हो सकता है, ठीक है। अब ये जो सोल्यूशन है यहाँ जो मैंने आपको बताया, ये हो सकता है कि ऑप्टिमल नहीं हो। कई बार हमारे पास होता है कि हमारा जो कॉस्ट होता है, एस्टिमेटेड कॉस्ट, वो ज़्यादा होता है एक्चुअल कॉस्ट से, इसलिए हम इसको बेस्ट फर्स्ट सर्च को हम कई बार इनकम्प्लीट भी बोलते हैं, ऑप्टिमल सोल्यूशन नहीं देता है। बट ये जो एग्जाम्पल मैंने बताया आपको, ये बहुत ईजी एग्जाम्पल, आई होप आपको समझ में आया होगा। एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है एक्सप्लेन बेस्ट फर्स्ट, जो बहुत बार पूछा गया है, तो आप वहाँ पे ये एग्जाम्पल दे सकते हैं। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसकी कितनी होती है, मैं यहाँ लिख देता हूँ बी रेस टू एम, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी सेम होती है जितनी टाइम होती है हमारी, ठीक है, ये लिख दिया। इस नोट्स में आपको सारी चीज़ें मैंने मेंशन करी है यहाँ पे, जितनी भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये नोट्स मैं आपको आपके Whatsapp Group पे देने वाला हूँ। हर नोट्स मैं Whatsapp Group पे शेयर करता हूँ, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको Whatsapp Group का लिंक मिलेगा, आप उसको ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। और आज के बाद मैं ट्राई करूँगा कि आपको वीडियोज़ थोड़ा जल्दी मिले, ताकि आपका जो एंड सेमेस्टर एग्जाम होने वाला है बीस पच्चीस दिनों में, उसमें आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। एंड आई होप आप अच्छा स्कोर करेंगे। बट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आप प्लीज़ Whatsapp Group को ज्वाइन करें, ताकि मैं लाइव सेशन जो लेता हूँ, फ्री सेमिनार या फ्री लाइव सेशन जहाँ पे मैं आपको लाइव में आके पढ़ाऊँगा, शायद इससे भी अच्छे तरीके से बता सकता हूँ आपको, बिकॉज लाइव में इंटरेक्शन होते रहता है हमारा। तो उसके लिए आपको Whatsapp Group ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप चैनल पर नए हैं, Diploma अगर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं आप, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि ur engineering friend के चैनल पर हम लोग नोट्स, असाइनमेंट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और lectures डालते रहते हैं। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके आगे की चीज़ों को कवर करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट एल्गोरिदम्स होंगे, इंपॉर्टेंट मॉडल्स होंगे। ओके, आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video, have a good day.